तो बातचीत अगली करते हैं भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के बारे में बातचीत करें तो ये पांच अध्याय, पांच चैप्टर्स और 31 सेक्शंस में जो है तो ये डिवाइडेड है आपका प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट। राष्ट्रपति की सहमति और लागू, राष्ट्रपति की जो सहमति है प्लस जो इसकी इंफोर्समेंट डेट है वो एक ही है। कौन सी डेट है आपकी? 9 सितंबर 1988, ठीक है ना, 9 सितंबर 1988, ये इसका ध्यान रखिएगा। क्रमांक 89 1988 का एक्ट नंबर 89 है। इसका जो विस्तार है ये जम्मू कश्मीर, अब चूंकि वर्तमान में ये वही है कि आपका जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की फिफ्थ शेड्यूल की एंट्री नंबर 75, ठीक है ना, एंट्री नंबर 75 के तहत वर्तमान में जम्मू कश्मीर शब्द ओमिट हो चुका है। तो ये इसका जो विस्तार है, तो विस्तार थोड़ा सा ध्यान रखना, विस्तार जो है तो विस्तार संपूर्ण, संपूर्ण भारत में प्लस भारत के बाहर भारतीय नागरिकों पर, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इसका विस्तार पहली बात तो संपूर्ण भारत में है ही, इसके बाद भारत के बाहर जो भारत के नागरिक हैं उन पर भी ये एक्ट का विस्तार है, एक्सटेंशन है, विस्तार, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ये आपका पर्टिकुलर सेक्शन वन। सेक्शन टू जो है वो डेफिनेशन की बातचीत करता है। तो परिभाषा, तो पहला परिभाषा निर्वाचन, हेडिंग पढ़ लेना बस, हेडिंग में ओटी बनेगा निर्वाचन। तो निर्वाचन मतलब से वही है कि संसद, किसी विधानमंडल, स्थानीय निगम लोग के निर्वाचन। तो यहाँ पे निर्वाचन मतलब चुनाव है ना, चुनाव। तो यहाँ पर पहला है आपका निर्वाचन। फिर दूसरा परिभाषा लोक कर्तव्य, तो टू ए के बाद टू बी, ठीक है ना, तो टू ए निर्वाचन, तो उसके बाद टू बी, टू बी जो है तो आपका लोक कर्तव्य, पब्लिक ड्यूटी। तो टू बी कहता है कि कोई कर्तव्य जिसके निर्भर में राज्य की जनता या समाज में रुचि हो, तो वो लोक कर्तव्य। लोक सेवक को टू सी में डिफाइन किया गया है। टू सी में लोक सेवक की परिभाषा पढ़ोगे तो आईपीसी 21 की याद आएगी।
बस ये परिभाषा ज्यादा विस्तृत है, ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये परिभाषा पढ़ोगे तो इसके तहत कंपनी अधिनियम के तहत कोई नियुक्त व्यक्ति भी, रजिस्टर्ड कर्मचारी, कोई भी रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी भी है ना, तो जनरली वही है, लेकिन हाँ ठीक है मैम, है तो रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी का कोई भी मेंबर है, कंपनी अधिनियम के तहत रजिस्टर्ड मेंबर है, उस पर भी जो है तो ये एक्ट बेसिकली लागू होती है, ये ध्यान रखना। और असम्यक लाभ जो है तो टू डी में कहता है, असम्यक लाभ टू डी, क्योंकि यहाँ पे
एक चीज मैं बोल रहा था कि कल एक बार टेक लगा दीजिएगा।
हाँ ठीक है, हाँ तो ये यहाँ पर जो है तो आपका पर्टिकुलर असम्यक लाभ टू डी है ना, और पारितोषण यानी कि ग्रेटिफिकेशन टू, अब सम्यक लाभ के अंतर्गत ही सॉरी वहां पर बेसिकली उसके स्पष्टीकरण बोला गया है कि इसके अंतर्गत जो है तो पारितोषण और विधिक पारिश्रमिक तक यहाँ पर सीमित नहीं है, तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा प्रॉपरली, इतना कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं। तो ये चार परिभाषाएं हेडिंग पर देख लेना, अंदर क्या है ये दिक्कत वाली बातचीत नहीं है, क्योंकि ओटी आगे कुछ ज्यादा दूसरे में बनने की संभावना ज्यादा है। अब यहाँ पर आते हैं अध्याय दो, विशेष न्यायाधीशों की नियुक्ति, ठीक है ना। तो अध्याय दो कहता है आपका, अध्याय दो विशेष न्यायाधीशों की नियुक्ति। अब देखो ये जो विशेष न्यायाधीशों की नियुक्ति है ना, तो ये धारा तीन, चार, पांच, छह, ये चारों धाराएं अपनी अलग अलग बातचीत करता है। तो चारों धाराएं जो है तो पहला क्या कहता है, नियुक्ति का अधिकार, ठीक है ना। तो प्रॉपरली एक एक चीज को समझते हैं। तो पहला है आपका नियुक्ति का अधिकार। तो नियुक्ति का अधिकार कहाँ बोलता है, धारा तीन। तो धारा तीन में देखो कोई कठिन चीज नहीं है, केंद्र सरकार या राज्य सरकार, ठीक है ना, सीजी या एसजी द्वारा, सीजी या एसजी द्वारा किसको नियुक्त कर सकती है, court of session, additional court of session, assistant court of session. तो court of session, additional court of session या असिस्टेंट कोर्ट ऑफ सेशन को यहाँ पर अधिनियम के अधीन अपराधों का विचारण के लिए, ठीक है ना। तो अध्याय अध्याय तीन तो धारा सात से सोलह, ठीक है ना, के अपराध तथा उनका वही कि उन, उनका जो है तो प्रयत्न प्रयत्न दुष्प्रेरण या षड्यंत्र के विचारण के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे इन अपराधों के विचारण के लिए जो है तो क्या कर सकती है, विशेष न्यायालय की नियुक्ति कर सकती है, ठीक है ना। एक कहानी हो गई, तो ये आपका धारा तीन हो गया। अब इसके बाद जो है तो बेसिकली विचारण की प्रक्रिया, तो दूसरा यहाँ पर जो है तो प्रक्रिया, प्रक्रिया, तो प्रक्रिया में कौन सा है, धारा चार, प्रोसीजर। तो प्रोसीजर देखो वहां पे क्या कहता है कि विशेष न्यायाधीशों द्वारा धारा तीन की उपधारा, तो वहां पे ठीक है, उपधारा एक में विनिर्दिष्ट प्रकरणों का विचार विशेष न्यायालय द्वारा किया जाएगा और विशेष न्यायालय उस क्षेत्र में एक से अधिक न्यायाधीश है तो केंद्र सरकार यहाँ बताएगी किस मामलों का अपराध का विचारण कौन करेगा। ये भी कोई कठिन चीज नहीं है। विशेष न्यायालय, अब विशेष न्यायालय सीआरपीसी में कुछ भी होते हुए डे बाय डे यहाँ पे कार्रवाई करेगा। धारा चार मुझे इतना कोई बहुत कठिन चीज नहीं लग रही है कि बहुत ज्यादा धारा चार में आपका परेशान करे। 2018 का अमेंडमेंट भी है इसमें, उसके बावजूद भी यहाँ पे एक अमेंडमेंट 2018 का वो महत्वपूर्ण है कि अपराध का विचारण डे बाय डे किया जाएगा, दो वर्ष में पूरा करने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्रक्रिया में केवल यहाँ पर कि दिन दिन प्रतिदिन विचारण किया जाएगा प्लस दो वर्ष में निपटारा, ठीक है ना। कितने समय में निपटारा किया जाएगा, चूंकि दो हजार अठारह का अमेंडमेंट है तो ये ओटी लायक मैटर है, बाकी तो धारा चार में पुराने कोई भी इतना ज्यादा में वो नहीं है। लेकिन यहाँ पे और चीज कहता है कि दो वर्ष में यदि निपटारा ना हो जाए तो विशेष कारण पर कितना अवधि हो सकती है, चार वर्ष तक विस्तार, ठीक है ना। बस ये जो ये धारा चार में ये ध्यान रखना। तो धारा चार में बस यही काम का है, कुछ भी नहीं है। डे बाय डे प्रोसीजर अपनाएगा, डे बाय डे विशेष न्यायालय यहाँ पे प्रक्रिया अपनाएगा और यहाँ पर कह सकते हो कि आ, इसके बाद कह सकते हो कि आपका दो वर्ष में सामान्य तौर पर निपटारा करेगा और यदि कोई विशेष कारण है तो विस्तारित अवधि कितनी हो सकती है, फोर ईयर की हो सकती है। ये ध्यान रखिएगा, ये ये ओटी वाला मैटर है, ये ओटी वाला मैटर है, इसको मिस मत कीजिएगा क्योंकि ये जो है तो आपका अमेंडमेंट है और मुझे लगता है कि ऐसा फील होता है कि इसमें ओटी आपका आ जाएगा, तो ये चीज यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना, क्योंकि अमेंडमेंट है, महत्वपूर्ण अमेंडमेंट है। फिर आते हैं धारा पांच, ठीक है ना, धारा पांच। तो अब धारा पांच भी जो है तो ये प्रक्रिया की ही बातचीत करता है, धारा पांच भी ऐसा कोई कठिन चीज नहीं कहता है, ठीक है ना, प्रक्रिया। तो धारा चार भी प्रक्रिया है, धारा पांच तो विशेष प्रक्रिया, आप थोड़ा सा ऐसा लिख सकते हो विशेष प्रक्रिया, ठीक है ना। तो सामान्य प्रक्रिया, आप दोनों विशेषी प्रक्रिया, तो धारा चार जो है तो या धारा चार चूंकि वहां पे प्रकरण शब्द यूज लिखा है तो मैं मेरे को वही प्रक्रिया लगती है, तो प्रकरण, ठीक है ना, तो विचारण का प्रकरण, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि अवधि, तो ऐसे याद रहेगा तो आपको थोड़ा सा करेक्शन करें, अवधि, अवधि, विचारण की अवधि, तो ऐसे याद रहेगा। धारा चार में विचारण की क्या बताई है, अवधि बताई गई है, और धारा पांच में विशेष प्रक्रिया। अब धारा पांच में विशेष प्रक्रिया, तो सबसे पहले देखो विशेष न्यायालय। अब देखो विशेष न्यायालय जो है तो हमने देख लिया सेशन न्यायालय होगा, एडिशनल सेशन न्यायालय होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो है तो, तो ये वारंट मामलों के विचारण की प्रक्रिया अपनाएगा। सेशन न्यायालय होते हुए ही वारंट मामलों, ठीक है ना, वारंट मामलों के विचारण की प्रक्रिया जो किस चैप्टर में बताई गई है, चैप्टर 19। जो प्रक्रिया कहाँ बताई गई है आपकी सीआरपीसी की जो है तो चैप्टर जो है तो 19 में बताई गई है, आपका अध्याय 19 में चैप्टर 19 में बताई गई है, धारा 238 से लेकर के 250 तक में। तो उस प्रक्रिया को यहाँ पर विशेष न्यायालय सबसे पहले तो अपनाएगा, ये बात यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, पहला चीज। फिर इसके बाद इसमें धारा में और मुझे कोई दूसरी काम की चीज इतनी नहीं लग रही है, लोक अभियोजक अस्थिरता और ये सब चीजें। दूसरी चीज यहाँ पर यही चीज लग रही है कि क्षमादान की शक्ति का प्रयोग करना, ठीक है ना। दूसरी चीज लगती है कि क्षमादान की शक्ति का प्रयोग, तो ये दूसरा क्या कर सकती है कि क्षमादान की शक्ति का भी प्रयोग कर सकती है। सीआरपीसी में क्षमादान की शक्ति जो है तो कहाँ बताई गई है, तीन सौ, तीन सौ छह, तीन सौ सात, तीन सौ आठ, तो वहां पर वही समझा जाएगा 307 के तहत क्षमादान, तो क्षमादान की शक्ति का प्रयोग कर सकती है। और यहाँ पर विशेष न्यायालय का न्यायालय सत्र न्यायालय समझा जाएगा, ये अगला अगला क्लॉज, तो विशेष न्यायालय का न्यायालय, ठीक है ना, सत्र न्यायालय, तो संचालन कौन करेगा, लोक अभियोजक, ठीक है ना। तो यहाँ पर स्पेशल कोर्ट इक्वल टू जो है तो कोर्ट ऑफ सेशन, तो ठीक है ना, एससी का मतलब स्पेशल कोर्ट, इसको बराबर क्या माना जाएगा, equal to court of session. तो जो है तो विचारण, विचारण का संचालन कौन करेगा, पीपी। कौन करेगा, पीपी करेगा। ये आपका विशेष प्रक्रिया धारा कौन सी है, 5 में कहती है। बस भाई साहब इससे ज्यादा धारा 5 में उलझने के लिए हाँ कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं है, इससे ज्यादा धारा 5 में नहीं उलझिएगा। बाद में ठीक है, विशेष न्यायालय विधि द्वारा प्राधिकृत कोई दंड दे सकता है, विशेष न्यायालय विधि द्वारा प्राधिकृत कोई भी दंड दे सकता है। अगली चीज कहता है, ठीक है ना, और ये चीजें आपका जिला न्यायालय की शक्तियों को प्रयोग कर सकता है, ठीक है, विशेष न्यायालय। अब इसके बाद संक्षिप्त विचारण, अब यहाँ पे है लास्ट है धारा 6 जो है तो संक्षिप्त, संक्षिप्त विचारण, समरी ट्रायल, ठीक है ना। धारा 6 में जो है तो अब यहाँ पे क्या कहता है, समरी ट्रायल। तो संक्षिप्त विचारण ये भी कोई ऐसा कठिन चीज नहीं है, समरी ट्रायल। अब देखो समरी ट्रायल तो मेन मुद्दा यहाँ पर समझना कि आपका आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा बारह ए एक और दो का उल्लंघन लोक सेवक द्वारा यदि किया जाता है, ठीक है ना, तो यहाँ पे संक्षिप्त विचारण किसका होगा, एसेंशियल कम्युनिटी एक्ट 1955 की धारा बारह एक, बारह एक और दूसरा है दो ए, दो ए का उल्लंघन किसी, किसके द्वारा, किसी पब्लिक सर्वेंट द्वारा, ठीक है ना। तो यहाँ पर संक्षिप्त विचारण होगा और संक्षिप्त विचारण में कितना सजा दिया जाएगा, एक वर्ष का दंडादेश, ठीक है ना, एक वर्ष का दंडादेश पारित यहाँ पर किया जाएगा समरी ट्रायल में, ये ध्यान रखना। और लास्ट चीज, एक महीने कारावास या दो हजार का जुर्माना दिया गया तो अपील नहीं, ठीक है ना। लास्ट में है एक मंथ का कारावास, कारावास या दो हजार जुर्माना तो अपील नहीं, बस खत्म। तो ये तुम्हारा धारा छह, इससे ज्यादा धारा छह में ये अध्याय दो आपका यहाँ पे हो गया कंप्लीट। क्लियर कहानी, बात समझ में आ गई। अब पन्ने पलटाते हैं, यानी कि आगे चलते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे आते हैं अध्याय तीन, अपराध और शास्ति, अध्याय तीन। अब देखो अध्याय तीन को भी ऐसे पार्ट में डिवाइड कर लेना, धारा सात से लेकर के सोलह तक में ये बोलता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐसा लिख देना कि लोक सेवक द्वारा अपराध, लोक सेवक द्वारा अपराध में है धारा, मतलब कौन कौन सी धारा है, मैं धाराएं लिख देता हूँ, ऐसा है ना। लोक सेवक द्वारा अपराध में जो है तो, तो यहाँ पे, अरे यार मत परेशान कर भाई, तो लोक सेवक द्वारा अपराध में जो है तो कौन कौन सी यहाँ पे धारा है आपकी, तो धारा सात है, धारा ग्यारह है, धारा तेरह है और धारा सात, ग्यारह, तेरह और पंद्रह है, ठीक है ना, धारा पंद्रह। तो ये लोक सेवक द्वारा अपराध है। अन्य व्यक्ति द्वारा अपराध, अन्य व्यक्ति द्वारा कोई अपराध किया गया है तो सात ए आठ बारह चौदह, सात ए हो गया, आठ हो गया, बारह हो गया और चौदह हो गया। फिर उसके बाद वाणिज्यिक संगठन द्वारा, ठीक है ना, वाणिज्यिक संगठन द्वारा अपराध करने पर धारा नौ और धारा दस, और लास्ट में जो है तो ये कहता है आपका जुर्माने का निर्धारण, ठीक है ना, जुर्माने का, जुर्माने का निर्धारण, तो धारा सोलह कहता है। तो ये इस प्रकार से आपको प्रॉपरली यहाँ पे ध्यान में रखना है ना। तो देखो जैसे धारा सात, अब धारा सात जो है तो रिश्वत, रिश्वत यानी कि लोक सेवक यदि रिश्वत लेता है, है ना, कोई रिश्वत लेता है, असम्यक लाभ लेता है, तो धारा सात। अभी इसके हेडिंग में ओटी बनता है, तो सजा कितनी है, तीन वर्ष से कम नहीं हो किंतु सात वर्ष और जुर्माना। लोक सेवक रिश्वत लेता है तो सजा कितनी है, तीन ईयर से सेवन ईयर प्लस फाइन। धारा सात में इतने ध्यान रखना कि लोक सेवक रिश्वत लेता है तो तीन से सात प्लस फाइन। फिर इसके बाद अगला है धारा ग्यारह, क्योंकि अब ये चार्ट के हिसाब से देखेंगे तो धारा देखो कि लोक सेवक असम्यक लाभ, ठीक है ना, असम्यक लाभ, तो धारा ग्यारह कहता है असम्यक लाभ लेना, तो लोक सेवक क्या लेता है, असम्यक लाभ लेता है, तो यहाँ पे सजा कितनी है, पांच वर्ष छह, छह से पांच, ठीक है ना, तो छह महीने से कम नहीं, फाइव ईयर प्लस फाइन। तो लोक सेवक यदि असम्यक लाभ लेता है तो छह से पांच प्लस फाइन। फिर उसके बाद धारा तेरह है आपराधिक लोक से आपराधिक औचार, ठीक है ना, धारा तेरह, धारा तेरह है आपराधिक औचार, क्रिमिनल मिसकंडक्ट। आपराधिक औचार यानी कि वही है कि कोई बार बार संप, उसको संपत्ति कोई सौंपी गई है लोक सेवक को तो उसको अपने कब्जे में यूज कर लेता है, आ, और यहाँ पर ये सब चीजें, तो ये आपका आपराधिक औचार, तो उसके लिए दंड क्या बोलता है, चार से दस, क्योंकि अमेंडमेंट है तो ये दंड भी इनके ध्यान रखना, चार से चार ईयर से कम नहीं, टेन ईयर तक। और धारा पंद्रह में क्या कहता है, देखो धारा पंद्रह में प्रयत्न, अटेम्प्ट, ठीक है ना, तो यहाँ पे धारा पंद्रह क्या कहता है, धारा तेरह एक ए का प्रयत्न, तो धारा तेरह एक हो जाएगा, तो यहाँ पर टू ईयर से कम नहीं, जो फाइव ईयर होगा प्लस फाइन, ठीक है ना, तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, और जुर्माने से दंडनीय यहाँ पे होगा। तो ये आपका पर्टिकुलर लोक सेवक द्वारा किए जाने वाले अपराध, क्लियर कहानी। तो एक हो गया आपका ये। अब आते हैं अन्य व्यक्ति, तो अन्य व्यक्तियों द्वारा धारा सात ए, तो अब यहाँ पे लोक सेवक को वही भ्रष्ट साधनों द्वारा, तो यहाँ पे सात ए क्या है कि भ्रष्ट, भ्रष्ट साधनों द्वारा पब्लिक सर्वेंट को प्रभावित करना, तो कोई भ्रष्ट साधनों द्वारा पब्लिक सर्वेंट को प्रभावित करता है ना, पैसा किसी भी प्रकार से, तो यहाँ पे तीन वर्ष से सात और जुर्माना, तो यहाँ पे कितना थ्री ईयर जो सेवन ईयर प्लस फाइन। धारा आठ रिश्वत देना, अब ये धारा सात में हमने क्या पढ़ा था, रिश्वत लेना, तो यहाँ पे रिश्वत देना, ठीक है ना, रिश्वत देना और यहाँ पर रिश्वत लेना, तो ये रिश्वत लेगा तो रिश्वत देगा, तो कितना धारा आठ में दंड है देखो, रिश्वत देगा सात वर्ष और जुर्माना, ठीक है ना, तो seven year seven year plus fine, ये हो गया धारा आठ। फिर उसके बाद धारा जो है तो बारह, तो धारा बारह देखोगे तो वहां पर क्या कहता है आपका कि अपराधों का दुष्प्रेरण, ठीक है ना, दुष्प्रेरण, अपराध का दुष्प्रेरण, अपराध का दुष्प्रेरण, तो दुष्प्रेरण करता है तो कितनी सजा है देखो, तीन से सात वर्ष, तो तीन से सात, थ्री ईयर से बढ़ के सेवन ईयर हो जाएगा। और चौदह है यहाँ पे क्या कहता है आपका, मेरे हिसाब से जहां तक है, हाँ, आभ्यासिक अपराधी, तो आभ्यासिक अपराधी का दंड, अभ्यासिक मतलब
सर बारह में जुर्माना भी है प्लस।
प्लस फाइन, ठीक है, दंड, ठीक है ना, तो बारह बारह में प्लस फाइन, ठीक है ना, प्लस और जुर्माना होगा, तो है ना, सब में है और जुर्माना, वो मेरे लिखना रह गया था। अभ्यासिक अपराधी, अब जो हैबिचुअल ऑफेंडर है तो फाइव ईयर से बढ़ के जो है तो टेन ईयर हो जाएगा प्लस फाइन, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे धारा चौदह ये आपका कहता है, तो ये अन्य अपराधों पर हो गया। क्लियर कहानी, बात समझ में आ रही है सभी को? फिर आ जाओ इधर, दो धाराएं हैं, ये खासकर अमेंडमेंट में जोड़ी हैं, नौ दस। तो नौ क्या कहता है कि वाणिज्यिक संगठन द्वारा लोक सेवक को रिश्वत देना, तो यहाँ पे वाणिज्यिक संगठन द्वारा, तो यहाँ पे पब्लिक सर्वेंट को रिश्वत, ठीक है ना, वाणिज्यिक संगठन द्वारा पब्लिक सर्वेंट, वाणिज्यिक संगठन द्वारा ऊपर पढ़ना, पब्लिक सर्वेंट को रिश्वत, तो वाणिज्यिक संगठन कोई भी है पब्लिक सर्वेंट को रिश्वत यदि देता है तो यहाँ पर देता है, तो यहाँ पे देखो क्लॉज वन में देता है, पर्याप्त रखेगा, ठीक है। अब इसमें कोई ऐसा चीज नहीं है, प्रयोजन में वचन देता है, ठीक है। वाणिज्यिक संगठन को बताया गया है भारत में कोई भी कंपनी है, कोई भी पार्टनरशिप फर्म है, वो वाणिज्यिक संगठन यहाँ पे कहता है, ठीक है। तो रिश्वत देने की बातचीत यहाँ पे करता है। धारा सात ए आठ के तहत कोई भी अपराध, यहाँ पे देखो ये उपधारा चार की धारा सात और आठ के तहत जो है तो अपराध सीआरपीसी में कुछ भी होते हुए क्या माना जाएगा, संज्ञेय होगा। तो ये अंडरलाइन लगा लो, ये बीच की लाइन है, ये उपधारा चार, धारा नौ का उपधारा चार देखो, इसको अंडरलाइन लगा लो, ये काम का है क्योंकि इसमें ओटी बन जाएगा। तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा कि धारा सात और सात ए और आठ का अपराध क्या होगा, संज्ञेय। तो ये चीज अब यहाँ पे केवल रिश्वत देता है तो इसके लिए अपराध का दोषी, अब कंपनी यदि रिश्वत देती है, कंपनी रिश्वत देना, तो यहाँ पे अपराध का, तो ये अपराध का दोषी कौन होगा यहाँ पे, संचालक, संचालक होगा, उसको दंड कितना दिया जाएगा, देखो यहाँ पे दंड दायी होगा कितना, तीन से सात और जुर्माना, ठीक है ना। तो यहाँ पे भार साधक, संचालक भार साधक, वहां पे लिखा मैंने संचालक लिख दिया, वो भी सही है, भार साधक, भार साधक जो है तो अपराध का दोषी होगा और सजा यहाँ पर थ्री ईयर से बढ़ के सेवन ईयर प्लस फाइन यहाँ पर होगा। ये थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में रखिएगा और कुछ भी नहीं। इसके बाद धारा सोलह है, कोई इतनी काम की धारा नहीं है। मतलब जुर्माने के निर्धारण में ये बोला गया है कि जुर्माने का निर्धारण करते समय आपने जो गलत तरीके से पैसा, जो रिश्वत ली है, जो रिश्वत दी है, तो उन सब उस उस पैसे का भी यहाँ पर धारा वही है ना, धारा सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, तेरह, चौदह, पंद्रह के तहत कोई रिश्वत उस संपत्ति का मूल्य जो अभियुक्त व्यक्ति द्वारा प्राप्त की गई है, रिश्वत के तौर पर प्राप्त की गई है, रिश्वत दी गई है, तो उस राशि को यहाँ पर विचार में ले सकता है और उसके तहत यहाँ पर कार्रवाई कर सकता है। ये आपका अध्याय तीन यहाँ पे कहता है, ठीक है ना, ठीक है ना। अब आते हैं अगला अध्याय चार। अब देखो अध्याय चार इतना कोई कठिन नहीं है। अन्वेषण, तो अन्वेषण कौन करेगा? दिल्ली विशेष की दशा में पुलिस निरीक्षक। अब बंबई दिल्ली तो नहीं, ये सी वाला पॉइंट लगा लो कि अन्यत्र यानी कि बाकी जगह उप पुलिस अधीक्षक या इसके समकक्ष का अधिकारी, ठीक है ना, उप पुलिस अधीक्षक या समकक्ष का अधिकारी, ये बातचीत यहाँ पे कहता है। कहने का मतलब ये है कि ये जो अधिकारी कर्मचारी हैं ये बिना किसी मजिस्ट्रेट के आदेश के भी गिरफ्तारी कर सकते हैं। इसके बाद मतलब ऊपर जो तीन प्रकार के पुलिस अधिकारी बताए गए हैं ना, ये इन्वेस्टिगेशन ऐसे मामलों में बिना किसी मजिस्ट्रेट के कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद जो है तो अपराध का अन्वेषण जो है तो यहाँ पे कह सकते हो कि आ, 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 कह सकते हो कि बाकी वारंट की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है ना। तो इन अधिकारियों को अन्वेषण के लिए वारंट की आवश्यकता नहीं होगी, बाकी इसके नीचे के पुलिस अधिकारियों को वारंट की आवश्यकता होगी। वो धारा पूरी लंबी चौड़ी लिखी है, ये समझ लेना। ये तीन प्रकार के अधिकारियों को वारंट की आवश्यकता नहीं होगी, बाकी पुलिस अधिकारियों को वारंट की आवश्यकता होगी। ये बात यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ये चीज आपका कहता है। और लास्ट में कि आय से अधिक संपत्ति का यदि इन्वेस्टिगेशन करना है कौन करेगा? एसपी, ठीक है ना। आय से अधिक संपत्ति का इन्वेस्टिगेशन सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, तो एसपी के द्वारा ही यहाँ पर किया जाएगा। तो आय से अधिक संपत्ति का जो हम यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन है ये एसपी के द्वारा ही किया जाएगा, ये ध्यान में रखिएगा। ये पर्टिकुलर धारा आपकी कौन सी है? सत्रह। धारा अठारह में भी ये चीज कहता है कि बैंकर बहियों का यदि अवलोकन करना है, किसी बैंक की बहियों का अवलोकन करना है, तो बैंक बहियों का अवलोकन का आदेश कौन करेगा? बैंक बहियों के अवलोकन का, ठीक, तो बैंक बहियों के अवलोकन का आदेश कौन करेगा? एसपी, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि उसके ही आदेश पर या उसके ही मार्गदर्शन पर बैंक बहियों का अवलोकन किया जाएगा। ये कहता है आपका जो धारा है अठारह। इसके अलावा इस धारा में कुछ भी नहीं उलझना है। अध्याय पांच में आते हैं तो अध्याय पांच जो आपका धारा उन्नीस से इकतीस, अब देखा जाए तो उन्नीस से इकतीस, अध्याय चार अपन ने धारा दो ही धारा देखी थी, सत्रह और अठारह, ठीक है ना। तो अध्याय उन्नीस से इकतीस। अब देखो धारा उन्नीस क्या कहता है कि अभियोजन के लिए पूर्व स्वीकृति की आवश्यकता होगी। अभियोजन के लिए पूर्व स्वीकृति की आवश्यकता होगी, ये कोई कठिन धारा नहीं है। केंद्र सरकार का पब्लिक सर्वेंट है तो केंद्र सरकार, और राज्य सरकार का पब्लिक सर्वेंट है तो राज्य सरकार द्वारा पूर्व सहमति की आवश्यकता होगी, ठीक है ना। अब ये कुछ कुछ ही बोलता है कि लोक सेवक द्वारा, अब ये लोकायुक्त लोकपाल अधिनियम है पर उसको छोड़ दो, कोई मतलब नहीं है, तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। पूर्व मंजूरी की आवश्यकता यहाँ पे बातचीत करता है, फिर और कुछ भी नहीं है इसमें। धारा उन्नीस में उसके हेडिंग में ओटी बन जाएगा और कोई नहीं। धारा बीस हेडिंग, ये लोक सेवक वैध रूप से भिन्न पारिश्रमिक ग्रहण करता है, वहां पे उपधारणा की जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे धारा जो आपका बीस कहता है वो एक तरह से उपधारणा के बारे में बातचीत करता है। बीच की सभी एक लाइन ही पढ़ना है। तो लोक सेवा असम्यक लाभ प्राप्त करता है धारा सात और ग्यारह के तहत, तो उपधारणा की जाएगी उसने असम्यक लाभ अपने लिए, अपने उसके लिए फायदे के लिए प्राप्त किया है, तो धारा बीस में उपधारणा है, ठीक है ना। तो धारा उन्नीस जहां पर जो है तो क्या बोलता है, अभियोजन की अनुमति, और धारा बीस जो है तो आपका उपधारणा, ठीक है ना, उपधारणा प्रिजम्पशन की बातचीत करता है। तो धारा यहाँ पे ध्यान रखना, अमेंडमेंट करके बदल दी गई है, तो धारा सात और धारा ग्यारह के तहत उपधारणा की जाएगी। तो कभी ओटी बन जाए तो धारा सात और आठ के तहत यहाँ पर उपधारणा की जाएगी कि लोक सेवक ने यहाँ पर असम्यक लाभ के लिए ही कोई भी चीज प्राप्त यहाँ पर की है, ये चीज यहाँ पे धारा बीस। धारा इक्कीस का हेडिंग, अभियुक्त भी इस अधिनियम के तहत सक्षम साक्षी हो सकता है यदि अपनी प्रार्थना पर, यानी अपनी लिखित प्रार्थना पर, अपनी लिखित प्रार्थना पर बोल सकता है कि मैं भी मामले में सक्षम साक्षी होना चाहता हूं। तो धारा इक्कीस अभियुक्त का सक्षम साक्षी होना, ठीक है ना, अभियुक्त अभियुक्त लिखित प्रार्थना पर सक्षम साक्षी होना, तो वो वहां पे लिखित प्रार्थना पर सक्षम साक्षी हो सकता है, ये धारा इक्कीस यहाँ पे इक्कीस यहाँ पे कहता है। धारा बाईस यहाँ पे सीआरपीसी की कुछ धाराओं में अमेंडमेंट करने का प्रयास किया गया है। अब इस लेवल का प्रश्न एडीजे में आया है, यहाँ पर संभावनाएं कम है तो इसको अपन स्किप कर सकते हैं, है ना। तो धारा बाईस छोड़ दीजिए, तेईस छोड़ दीजिए, धारा पच्चीस, पच्चीस का केवल हेडिंग, इसका भी वही चूंकि आया है तो पच्चीस का केवल हेडिंग पढ़ना है कि थल सेना, वायु सेना, जल सेना की विधियों को यह अधिनियम प्रभावित नहीं करेगी। तो पच्चीस का केवल हेडिंग पढ़ लेना, थल सेना, जल सेना, वायु सेना की विधियों को प्रभावित नहीं किया जाएगा। धारा, अगली धारा काम की है धारा सत्ताईस, अपील पुनरीक्षण।
तो यहाँ पे हाई कोर्ट द्वारा, ठीक है ना, धारा 25 के बाद जो है तो धारा 27, तो हाई कोर्ट द्वारा, हाई कोर्ट द्वारा पुनरीक्षण, तो हाई कोर्ट द्वारा यहाँ पे अपील एवं पुनरीक्षण, तो अपील और पुनरीक्षण के अधिकार जो है तो हाई कोर्ट द्वारा संभव और प्रयुक्त यहाँ पर किए जाएंगे, ये चीज यहाँ पे ध्यान रखना है। हाई कोर्ट द्वारा अपील पुनरीक्षण के अधिकार, तो हाई कोर्ट द्वारा अपील पुनरीक्षण के अधिकारों का प्रयोग किया जाएगा। ये आप यहाँ पे पर्टिकुलर सेक्शंस में ध्यान में रखिएगा प्रॉपरली, ठीक है ना। और कुछ भी नहीं है। धारा 28 में मतलब वही की अन्य विधियों के परिवर्धन में होगा, एडिशन में होगा, एक्सेस में होगा, वही चीज कहता है। निरीक्षण भ्रष्टाचार दो निवारण अधिनियम को हटा दिया गया है। और खासकर इसमें धारा 31 पे ओटी बनता है कि इस एक्ट के द्वारा आईपीसी कौन सी धाराओं को हटाया गया है, तो इस एक्ट के द्वारा आईपीसी की धारा 161 से 165 ए तक को हटा दिया गया है, ठीक है ना। तो ये एक आध बार ओटी बना था और बनने की संभावना एक दो बार बना है। तो इस एक्ट के द्वारा किसको हटाया गया है, आईपीसी की धारा 161 से 165 ए तक को हटा दिया गया है। ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। इसके बाद कुछ भी आपको उलझने की आवश्यकता नहीं है। तो ये आपका prevention of corruption act complete हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा।